नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Mishra और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल OLIVEBOARD SSC exam में। उम्मीद करता हूं कि मैं लाइव हो गया हूं और आप सभी के कमेंट अभी मैं देख नहीं पा रहा हूं। अगर मैं लाइव हो गया हूं तो प्लीज मुझे फटाफट से बता दीजिए कि हाँ सर लाइव हैं। आज के Current Affairs को हम लोग शुरू कर सकते हैं। आज के Current Affairs में बहुत सारी इंपॉर्टेंट जानकारी, हर रोज Current Affairs में इंपॉर्टेंट जानकारी होती है। आप लोग कमेंट करो थोड़ा सा तो मेरे को पता चले कि हाँ करो करो करो। फिलहाल देख लेते हैं आज के हमारे हेडलाइंस क्या है। 29 दिसंबर, अब बस दो दिन बाकी और एक नया साल आपका इंतजार कर रहा होगा। और अब देख लेते हैं आज की हमारी हेडलाइंस क्या हैं। आज के हमारे हेडलाइंस से पहले एक बात याद रखिए कि रीजनिंग बाय Rahul Mishra के नाम से एक टेलीग्राम ग्रुप है, इसे जरूर ज्वाइन करें ताकि मेरी सभी क्लासेस की इंफॉर्मेशन आपको समय पर मिलती रहे। आज की हमारी हेडलाइन में पहला यह है कि भारत ने पांच चीनी उत्पादों पर एंटी डंपिंग शुल्क लगा दिया है। पीएम मोदी ने कानपुर मेट्रो रेल के पूर्ण खंड का उद्घाटन किया। भारत जनवरी 2022 में यूएनएससी संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवाद निरोधी समिति की अध्यक्षता करेगा। वाइस एडमिरल पुनीत बहल को भारतीय नौसेना अकादमी में कमांडेंट नियुक्त किया गया। केंद्र ने भूलने के अधिकार को बताया कि यह निजता के मौलिक अधिकार का हिस्सा है। विरल देसाई को पर्यावरण और जलवायु कार्रवाई नागरिक पुरस्कार मिला। ACC appoint appointment committee of cabinet ने नए पदों पर आईएएस अधिकारियों की नियुक्ति की मंजूरी दी। राज्य स्वास्थ्य सूचकांक का चौथा संस्करण नीति आयोग द्वारा जारी किया गया। केरला टॉप पर रहा, जबकि यूपी लीस्ट, सबसे स्वस्थ राज्य की श्रेणी में केरला टॉप पर। जापान ने लॉन्च किया एक सैटेलाइट इनमारसैट सिक्स एफ वन उपग्रह। इनमारसैट सिक्स एफ वन उपग्रह जापान ने लॉन्च किया। सीईबीआर के मुताबिक इंडिया जो है वो 2031 तक विश्व की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बन जाएगा। मध्य प्रदेश में विश्व संगीत तानसेन उत्सव का आयोजन किया गया। 25 से 30 दिसंबर के दौरान इसका आयोजन किया जा रहा है।
संजू वर्मा द्वारा लिखी गई पुस्तक the Modi gambit decoding Modi 2.0 एक नई पुस्तक सामने आई। लेखक हैं Sanju Verma. Good morning everyone. Tamil Nadu के मुख्यमंत्री ने शुरू की मिंदम मंजपाई योजना। क्या है मिंदम मंजपाई योजना, समझेंगे हम लोग आज। और अडानी ग्रीन एनर्जी ने जीता है global sponsor of the year का पुरस्कार। Global sponsor of the year के रूप, रूप में चुना गया अडानी ग्रीन एनर्जी। अब कर लेते हैं प्रीवियस डे रिवीजन की कल हमने क्या क्या पढ़ा था। कल पीएम मोदी ने हाल ही में 11,000 करोड़ रुपए से अधिक की जल विद्युत परियोजनाओं का उद्घाटन कहां पर किया है? तो वो है हिमाचल प्रदेश। इस बार विजय हजारे ट्रॉफी किसने जीती? इस बार भी विजय हजारे ट्रॉफी, इस बार भी नहीं, इस बार विजय हजारे ट्रॉफी हिमाचल प्रदेश ने तमिलनाडु को हरा करके जीती है। हाल ही में किस देश में इंडिया आउट अभियान चलाया गया? तो हाल ही में इंडिया आउट अभियान आपका चलाया गया मालदीव में। Trincomalee oil tank farm deal किस देश के साथ हो रही है? यह भारत और श्रीलंका के बीच में होने वाली एक डील है। Trincomalee oil terminal. अनुकृति उपाध्याय ने जीता है सुशीला देवी पुरस्कार अपनी किस पुस्तक के लिए? उस पुस्तक का नाम है किन सुगी, किंत सुगी। किसकी अध्यक्षता में नागालैंड से अफस्पा वापसी जांच के लिए एक पैनल गठन किया जा रहा है? तो वह है हमारे जनसंख्या आयुक्त यानी census commissioner Vivek Joshi, registrar general of India भी। निम्न में से किसे एफआईए का अध्यक्ष चुना गया है? तो एफआईए यानी कि फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल के अध्यक्ष चुने गए हैं मोहम्मद बिन सुलेम। कहां से हैं? यूएई से हैं, संयुक्त अरब अमीरात से। विरोध के बावजूद किस राज्य ने विधानसभा में धर्मांतरण विधेयक आखिरकार पारित कर ही दिया? तो धर्मांतरण विधेयक आखिरकार पारित कर ही दिया है कर्नाटक ने। रक्षा मंत्री ने कहां पर ब्रह्मोस मिसाइल निर्माण इकाई का उद्घाटन किया? तो ब्रह्मोस मिसाइल निर्माण इकाई का एक यूनिट जो है ब्रह्मोस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लखनऊ में लगाया जा रहा है। केंद्र द्वारा 30 जून 2022 तक किसको एक आवश्यक वस्तु घोषित किया गया है? तो सोया को एक आवश्यक वस्तु के रूप में घोषित किया गया है, क्योंकि इसके कीमतें लगातार घरेलू मार्केट में बढ़ती चली जा रही थी। हाल ही में किस देश ने कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर आधारित एक अभियोजक यानी कि प्रोसिक्यूटर लॉन्च किया है? तो कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर आधारित जो प्रोसिक्यूटर लॉन्च किया गया है वो है चाइना। कहां पर लॉन्च हुआ है? चाइना में। नोबेल शांति पुरस्कार विजेता आर्क बिशप डेस्मंड टूटू का 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया। वे किस देश से बिलोंग करते थे? वे आपके साउथ अफ्रीका से बिलोंग करते थे।
और अब बारी है आज के Current Affairs की ओर आपको लेकर चलने की। आज के Current Affairs सबसे पहली जानकारी आपको जानकर बड़ा अच्छा लगेगा और काफी सारी चीजें भी पता चलेगी। CEBR के मुताबिक भारत कब तक विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा? अर्थव्यवस्था से जुड़े हुए काफी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि जीडीपी ग्रोथ रेट क्या है, फलाना क्या है, ये क्या है, वो क्या है। तो फिलहाल CEBR के अनुसार हम 2031 तक विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएंगे, जबकि चाइना जो है वो 2031 तक विश्व की पहली सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगा और अमेरिका दूसरे स्थान पर पछड़ जाएगा। और ये ग्रोथ काफी ज्यादा की गई है। जिस डिमोनेटाइजेशन को लेकर के पूरे देश में परेशानी थी, यानी कि जो मुद्रीकरण हुआ था 100 और 500, हजार और 500 के नोट जो बंद हुए थे, उसको इस रिपोर्ट में काफी ज्यादा महत्ता दी गई है। आइए देखते हैं इस रिपोर्ट को। यूनाइटेड किंगडम के, कहां पर? यूनाइटेड किंगडम के Centre for Economics and Business Research CEBR, Centre for Economics and Business Research ने भविष्यवाणी की है कि भारतीय अर्थव्यवस्था 2031 तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगी। वर्ष 2022 में भारत की विश्व आर्थिक लीग तालिका में अपना छठा स्थान हासिल करने के लिए तैयार है, यानी कि 2021 में हम इस लीग में छठा स्थान हासिल कर लेंगे। वर्ष 2020 में भारत के सकल घरेलू उत्पाद में कोविड 19 महामारी और उसके बाद लॉकडाउन के कारण आर्थिक गतिविधियों पर बाधाओं के कारण 7.3% का संकुचन देखा गया था, यानी कि हमारी जो जीडीपी थी वो 7.3% पर खिसक गई थी। लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो भारत ने अमेरिका और ब्राजील के बाद सबसे बड़ा कोविड 19 संकट झेला और इसके बावजूद भारत की अर्थव्यवस्था जो है वो वापस से खड़ी हो रही है। वार्षिक लीग तालिका ने यह भी भविष्यवाणी की है कि चीन 2030 में अमेरिका से आगे निकल जाएगा, और पहले इसको 2028 किया गया था, फिर बाद में 2030 में अब बोला जा रहा है आगे निकल जाएगा। और 2022 में पहली बार ऐसा होगा जब पूरे विश्व की जीडीपी 100 ट्रिलियन डॉलर को पार कर जाएगी। पूरे विश्व में 100 ट्रिलियन डॉलर की जो इकोनॉमी है, जीडीपी जो है वो पार कर जाएगी। इस रिपोर्ट में लिखा गया है कि 2016 का जो डिमोनेटाइजेशन हुआ था उससे भारत को काफी ज्यादा फायदा हुआ, और जो डिसेंट्रलाइजेशन होने वाला है वहां पे एग्रीकल्चर सेक्टर में जो अब शायद नहीं होगा, इसको भी उन्होंने ध्यान में रख करके इस रिपोर्ट को तैयार किया है और बोला कि अगर ओमिक्रॉन भारत को परेशान नहीं करता है तो भारत बड़े आराम से इस ग्रोथ को पालेगा। WEL के मुताबिक, यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक लीग के मुताबिक, यहां पर लिखा हुआ है वर्ल्ड WEL क्या है ये पढ़ लीजिए, वर्ल्ड इकोनॉमिक लीग, ये टेबल है, वर्ल्ड इकोनॉमिक लीग टेबल है जो है ये फ्रांस द्वारा तैयार की गई है। इसके मुताबिक क्या है, इसके मुताबिक यह है कि भारत की प्रति व्यक्ति जो घरेलू उत्पाद है, यानी कि जो जीडीपी है प्रति व्यक्ति, वो 7,314 डॉलर है।
जिसकी वजह से भारत एक निम्न मध्यम आय वाले देश के रूप में वर्गीकृत होता है। और क्वार्टर टू 2020 में दूसरे क्वार्टर के दौरान यानी कि दूसरी तिमाही के दौरान भी साल दर साल बीस दशमलव एक प्रतिशत की वृद्धि हमने हासिल की। घातक दूसरी लहर के बावजूद हमारा आठ दशमलव चार प्रतिशत का आंकड़ा रहा और इस तरीके से 2021 में जो हमारी अर्थव्यवस्था बढ़ने वाली है वो आठ दशमलव पांच प्रतिशत के अनुमान से बढ़ने वाली है। तो ये आठ दशमलव पांच प्रतिशत किसने दिया अनुमान हमारी जीडीपी का? ये 2021-22 के लिए दिया गया है कि 2021 के बाद से अब हम लोग जो उत्पादन का स्तर होगा वो आठ दशमलव पांच प्रतिशत के हिसाब से बढ़ेंगे। अभी हाल ही में कई सारे आंकड़े जारी किए गए, मैं एक एक करके आपको सारे आंकड़े दिखाऊंगा, लेकिन सबसे पहले ये देखिए कि वर्तमान समय में भारत जो है वो सातवें नंबर पर विश्व की अर्थव्यवस्था में है। 2022 तक हम छठे में पहुंच जाएंगे, 2026 तक हम पांचवें में पहुंच जाएंगे और 2031 तक हम तीसरे नंबर पर पहुंच जाएंगे और 2036 तक हम तीसरे नंबर पर ही रहेंगे। जबकि पहले नंबर पर चलने वाला अमेरिका 2022 में भी पहले नंबर पर रहेगा, 2026 में भी पहले नंबर पर रहेगा अगर इसी ग्रोथ को देखा जाए। लेकिन 2021 में, 2031 में उसको चीन पछाड़ देगा और चीन पहले नंबर पर पहुंच जाएगा 2031 में। चाइना की अर्थव्यवस्था अभी दूसरे नंबर पर चल रही है, जापान की अर्थव्यवस्था अभी तीसरे नंबर पर चल रही है, जर्मनी अभी चौथे नंबर पर चल रहा है, यूके पांचवें नंबर पर चल रहा है, छठे स्थान पर फिसलने के लिए तैयार हो रहा है और फ्रांस जो छठे स्थान पर चल रहा है सातवें स्थान पर फिसलने वाला है। अगले साल ही हम उसको पूरी तरह से पछाड़ देंगे। तो ये वर्ल्ड इकोनॉमिक लीग टेबल जारी की गई है जिसमें बताया गया है कि 191 कंट्रीज में से यानी एक सौ इक्यानवे देशों में से भारत जो है वो 2031 तक हर हाल में आपका दुनिया की तीसरी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। जीडीपी के आंकड़े देख लेते हैं, क्लियर पॉइंट आप ऐसे ही कर लीजिए आज यहां पर। जीडीपी के आंकड़े अभी क्या कहते हैं, अभी हाल ही में फिक्की ने एक सर्वे कराया था, इकोनॉमिक आउटलुक सर्वे 2021-22 के मुताबिक भारत का जीडीपी फिक्की के अनुसार 9.1% रहने वाला है। यह डायरेक्ट आंकड़ा पूछा जाता है कि फिक्की के मुताबिक भारत की जीडीपी 2021-22 में कितनी रहने वाली है। इसके अलावा वर्ल्ड बैंक ने भी अपने रिपोर्ट को संशोधित किया। पहले उन्होंने भारत के लिए 2021-22 का जो आंकड़ा था वो 10.1% बताया था, बाद में उसे डिक्रीज करके 8.3% कर दिया। बाद में उसे डिक्रीज करके कितना कर दिया है, यानी अब वर्ल्ड बैंक के मुताबिक 2021-22 में भारत की जो जीडीपी है वो 8.3% के रेट से ग्रोथ करेगी। आरबीआई के मुताबिक भारत का जीडीपी जो है वो 9.5% के मुताबिक से ग्रोथ कर, ग्रोथ करेगा। 2021-22 के ही सारे आंकड़े बता रहा हूं मैं आपको। फिच जो एक रेटिंग एजेंसी है उसके मुताबिक भारत की जीडीपी 8.4% से ग्रोथ करेगी। गोल्डमैन सैक्स के मुताबिक, गोल्डमैन सैक्स भी एक रेटिंग एजेंसी है, गोल्डमैन सैक्स के मुताबिक भारत का जो रैंकिंग है, भारत का जो जीडीपी है वो 9.1% से ग्रोथ करेगा। नास्कॉम के मुताबिक नासकॉम के मुताबिक आपका 8.5 परसेंट से ग्रोथ करेगा और एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक के मुताबिक भारत का जो जीडीपी है वो 7.5 प्रतिशत से ग्रोथ करेगा। पहले इन्होंने भी 10 परसेंट बताया था, बस बाद में उस आंकड़े को कम करके अभी हाल ही में रिवाइज कर दिया है, 7.5 परसेंट उसको कर दिया है कि 2021 में तो चलो आप 10 परसेंट ले लोगे, लेकिन 2022 आपका थोड़ा सा मुश्किल जाना हुआ है, 7.5 परसेंट है। इन सभी आंकड़ों को आप कहीं पर नोट कर लीजिए और इतनी ही आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको आप गौर से देखते रहिए। आईएमएफ का आंकड़ा काफी पुराना है, अभी नया आया नहीं है, जैसे ही आ जाएगा तो मैं आपको बता दूंगा। फिक्की का जो है नाइन दशमलव वन, नौ, नौ दशमलव एक प्रतिशत, वर्ल्ड बैंक का दस दशमलव एक प्रतिशत, आरबीआई का नौ दशमलव पांच प्रतिशत, डब्ल्यूईएल का आठ दशमलव पांच प्रतिशत, फिच का एट पॉइंट फोर परसेंट, गोल्डमैन का नाइन पॉइंट वन परसेंट। ये सब जीडीपी के क्या है, अनुमान है, ठीक है, बिल्कुल लग सकता है। सर इतना डाटा कैसे लर्न होगा? बिल्कुल नहीं याद करना है इतना डाटा आपको, आपको सिर्फ एक आंकड़ा याद करना है। आंकड़े का मतलब अगर आप गौर से देखें तो ऑलमोस्ट सभी के जो आंकड़े, देखिए अभी दो तीन मैं आपको कैसे याद कराता हूं, कैसे याद किया जाता है इस तरह के आंकड़े को। जहां पे अगर आप देखें तो ऑलमोस्ट सारा आंकड़ा नौ के आसपास का है। अब नौ वाले कौन है? नौ वाला है फिक्की और गोल्डमैन सैच और आरबीआई। सबसे ज्यादा आंकड़ा किसने दिया? सबसे ज्यादा आंकड़ा दिया वर्ल्ड बैंक ने दस दशमलव एक प्रतिशत। सबसे कम किसने दिया? सबसे कम दिया एडीबी ने सात दशमलव पांच प्रतिशत। डब्ल्यूईएल और नासकॉम ने दोनों ने सेम दिया एट दशमलव पांच प्रतिशत। तो जो आंकड़ा कॉमन है उसके हिसाब से आप इसको याद करिए, ठीक है। सुबह शाम देखने की जरूरत नहीं है आपको, बस इसे एक बार पढ़ने की जरूरत है। और पेपर में याद आ जाए तो टिक कर देना, नहीं याद आए तो ये किसी को याद नहीं होता, आपको टेंशन लेने की भी जरूरत नहीं है। लेकिन बताना मेरा फर्ज है। ये आप याद रखिएगा कि जो सकल घरेलू उत्पाद है वर्तमान समय में प्रति व्यक्ति कितना है, सात हजार तीन सौ चौदह डॉलर है। और ये सबसे एक्यूरेट आंकड़ा आता है, डब्ल्यू ई एल का जो आंकड़ा आता है ये बहुत एक्यूरेट माना जाता है। तो सात हजार तीन सौ चौदह डॉलर तो आपको याद ही रखना है, आठ दशमलव पांच प्रतिशत वो याद रखना है। दो हजार इकतीस तक आपकी जो है वो तीसरे नंबर की अर्थव्यवस्था बन जाएगा। ये बात समझ में आई कि नहीं आई? क्लियर है? तो सबसे कम आंकड़ा हमारी जीडीपी ग्रोथ का कौन बता रहा है? एडीबी बता रहा है सात दशमलव पांच प्रतिशत। सबसे अधिक आंकड़ा जो हमारी जीडीपी ग्रोथ का बता रहा है वो वर्ल्ड बैंक बता रहा है, वो दस दशमलव एक प्रतिशत बता रहे थे, सॉरी उन्होंने बाद में घटा के आठ दशमलव तीन प्रतिशत कर दिया। तो एक तरह से देखा जाए आरबीआई जो है वो ज्यादा प्रमोट कर रहा है, आरबीआई को करना भी चाहिए, है ना। तो आरबीआई जो है वो सबसे ज्यादा आंकड़ा बता रहा है नौ दशमलव पांच प्रतिशत। आरबीआई जो है वो आपका नौ दशमलव पांच प्रतिशत बता रहा है। तो आरबीआई याद रखो, एडीबी याद रखो, और बाकी इसके बीच में है तो तुक्का लग जाएगा, नहीं लग जाएगा, ऐसे कर लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये रैंकिंग याद रखिएगा, भारत का वर्तमान समय में अर्थव्यवस्था में रैंकिंग कितना चल रहा है, सातवां चल रहा है डब्ल्यू ई एल के मुताबिक। अभी आईएमएफ का आंकड़ा आने वाला है, दस पांच दिन में आ जाएगा।
अगली जानकारी बेहद इंपॉर्टेंट, ये आएगा ही पेपर में, कोई रोक नहीं सकता इसको पेपर में आने से। राज्य स्वास्थ्य सूचकांक का चौथा संस्करण नीति आयोग द्वारा जारी किया गया। अब यही प्रश्न बन गया कि नीति आयोग ने अभी हाल ही में कौन सा संस्करण जारी किया, तो स्टेट हेल्थ इंडेक्स जारी किया। स्टेट हेल्थ इंडेक्स का कौन सा संस्करण, कौन सा एडिशन जारी किया गया, तो फोर्थ एडिशन जारी किया गया। इसमें टॉप पर कौन रहा है? केरला रहा है। बॉटम पे कौन रहा है? यूपी रहा है। मतलब सबसे अस्वस्थ अगर राज्य देखा जाए तो बीमार राज्य जो है वो आपका यूपी है, और सबसे चुस्त दुरुस्त राज्य जो है वो आपका केरला है। सबसे बीमार राज्य कौन है? वो आपका यूपी है, और सबसे चुस्त दुरुस्त राज्य जो है वो केरला है। तेलंगाना और तमिलनाडु ये टॉप पर रहे हैं। ये आपने इंडेक्स देख लो। केरला जो है वो समग्र स्कोर पर टॉप पर आया है, तमिलनाडु दूसरे नंबर पर आया है, तेलंगाना तीसरे नंबर पर आया है। हम किसकी बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं नीति आयोग द्वारा जारी किए गए चौथे संस्करण। किसका चौथा संस्करण? राज्य स्वास्थ्य सूचकांक का चौथा संस्करण। सबसे अंतिम राज्य जो है 19वें नंबर पर यूपी है, 18वें नंबर पर बिहार है और 17वें नंबर पर एमपी है। तो जहां जनसंख्या ज्यादा है वहीं वहां मामला गड़बड़ है, और जनसंख्या के हिसाब से ही यहां पर गड़बड़ है। लेकिन इसमें थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इसमें दो तरह की रैंकिंग इन्होंने जारी की है। दो तरह की रैंकिंग का मतलब यह है कि इंक्रीमेंटल कितना है, वृद्धि कौन अच्छी तरीके से कर रहा है, कौन अपने यहां ज्यादा अच्छे तरीके से सुधार कर रहा है। तो इस मामले में उत्तर प्रदेश पहले नंबर पर है। इस मामले में उत्तर प्रदेश कौन से नंबर पे है? पहले नंबर पर। लेकिन ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश यहां पर 19वें नंबर पर, यानी कि सबसे बॉटम पर चल रहा है। सबसे बढ़िया राज्य कौन सा है? केरल। लेकिन अगर इंक्रीमेंटल की बात की जाए तो वो 12वें नंबर पर चल रहा है। इंक्रीमेंटल मतलब समझ रहे हैं, मतलब पिछले साल की तुलना में अभी हमारी स्थिति क्या है, अभी हमने कौन कौन से प्रावधान किए, अभी हमने कौन कौन से उपाय किए जिससे हमारा हेल्थ जो है, राज्य का हेल्थ जो है इंडेक्स जो बढ़िया हो। बहुत बढ़िया, एक बार शेयर कराओ वीडियो को सभी लोग, है ना। तो टॉप केरला, बॉटम यूपी। अभी हम लोग बात कर लेते हैं कि अभी हम इंडेक्स बता देंगे, जितने भी इंडेक्स हैं वो हम सब बता देंगे। अभी इसको थोड़ा सा ध्यान से देखो, इसमें क्या क्या पूछा जा सकता है। सबसे पहले जो हाईलाइट है वही पूछा जा सकता है कि चौथा संस्करण था, किसने जारी किया था? नीति आयोग ने जारी किया था। क्या जारी किया था? राज्य स्वास्थ्य सूचकांक। किस थीम के साथ जारी किया था? स्वस्थ राज्य प्रगतिशील भारत। ये रिपोर्ट जारी की है, ये आप नीति आयोग की वेबसाइट पर जाकर पढ़ सकते हैं। Healthy states and progressive India. इसमें 2018-19 से लेकर के 2019-20 तक के डेटा की समीक्षा की गई है। इसमें यह पाया गया कि तीन श्रेणी, स्वास्थ्य एवं परिणाम, स्वास्थ्य परिणाम यानी कि जो आपका हेल्थ आउटकम्स है वो क्या है, शासन उसको लेकर के कितना तत्पर है वो, और प्रमुख इनपुट प्रक्रियाएं में 24 संकेतक हैं, उससे बना एक समग्र सूचकांक है। तो इसमें कितने इंडिकेटर हैं? इसमें 24 इंडिकेटर हैं।
और इसमें श्रेणी में बड़े राज्यों में, छोटे राज्यों में और केंद्र शासित प्रदेशों में बांटा गया है। मतलब बड़े राज्यों को अलग कर दिया गया है, छोटे राज्यों को अलग कर दिया गया है और केंद्र शासित प्रदेशों को अलग कर दिया गया है। सबसे बढ़िया वृद्धिशील राज्य यानी कि सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस देखी जाए तो उत्तर प्रदेश ने की है। आसाम और तेलंगाना शीर्ष तीन रैंक वाले राज्य हैं। छोटे राज्यों में परफॉर्मेंस की बात की जाए तो मिजोरम, मेघालय ने अधिकतम वार्षिक प्रगतिशील दर्ज की है। केंद्र शासित प्रदेशों में दिल्ली के बाद जम्मू कश्मीर ने अच्छा प्रगति दिखाया है। जबकि ओवरऑल स्कोर की बात की जाए, समग्र सूचकांक स्कोर के मामले में शीर्ष रैंकिंग में बड़े राज्यों में केरल और तमिलनाडु, अभी मैंने आपको दिखाया केरल, तमिलनाडु और तेलंगाना। छोटे राज्यों में मिजोरम और त्रिपुरा, छोटे छोटे राज्यों में मिजोरम और त्रिपुरा, जबकि केंद्र शासित प्रदेशों में दादरा नगर हवेली और दमन और दीव और चंडीगढ़ आए हैं। तो ये याद रखना है, क्या याद रखना है कि केरला टॉप पर है, लेकिन ओवरऑल इंक्रीमेंटल परफॉर्मेंस की बात की जाए तो यूपी टॉप पर है। बॉटम की बात की जाए तो यूपी, बिहार, एमपी बॉटम पे आएंगे। टॉप की बात की जाए तो केरला, तेलंगाना, केरला, तमिलनाडु और तेलंगाना टॉप पर जाएगा। छोटे राज्यों की बात की जाए तो मिजोरम और त्रिपुरा ओवरऑल परफॉर्मिंग में टॉप पर जाएंगे, जबकि मिजोरम और मेघालय जो है वो प्रगतिशील मामलों पे जाएंगे। तो कई तरह की रैंकिंग है, इसको थोड़ा सा ध्यान से करिएगा। चौथा खंड, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अभी हाल ही में कुछ इंडेक्स जारी किए गए, जिसमें अभी हाल ही में जारी किया गया था ग्लोबल हेल्थ सिक्योरिटी इंडेक्स। अब देखिए ये हमने क्या देखा आज, हमने स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक देखा। वर्ल्ड लेवल पर भारत का रैंकिंग 66 है। एशिया पावर इंडेक्स में भारत का रैंकिंग चौथा है, यानी कि भारत में जो एशिया का दब, एशिया में भारत का दबदबा है वो चौथे नंबर पर, पहले नंबर पर अमेरिका है, दूसरे नंबर पर चीन है, तीसरे नंबर पर जापान। विश्व के सबसे महंगा शहर रहने के मामले में तेल अवीव निकल के आया है, इजराइल का है। नीति आयोग ने अभी पावर्टी इंडेक्स जारी किया था, बिहार को पुअरेस्ट बताया है, जबकि इसमें भी केरल ने टॉप किया है। इसमें भी किसने टॉप किया है? केरल जो है वो सबसे कम पुअर है, यानी कि केरल के लोग जो है वो काफी धनी है। शिमला ने अभी हाल ही में एसडीजी अर्बन इंडेक्स में टॉप कर दिया। ये पहला संस्करण था एसडीजी अर्बन इंडेक्स, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल शहरी इंडेक्स में किसने टॉप किया? शिमला ने टॉप किया। इसमें एक चीज और याद रखिएगा, एसडीजी अर्बन इंडेक्स जब जारी किया गया था तो इसके लिए क्वालिटी एजुकेशन का इंडेक्स अलग से जारी किया गया था। क्वालिटी एजुकेशन का इंडेक्स यानी कि शिक्षा गुणवत्ता का इंडेक्स जो है वो अलग से जारी किया गया था, और इसमें तिरुवनंतपुरम ने टॉप किया था। इसमें टॉप किसने किया था? तिरुवनंतपुरम ने टॉप किया था। ये याद रखिएगा, ये शायद मैंने नहीं बताया था, तो इसको याद रखिएगा, तिरुवनंतपुरम ने इसमें टॉप किया था। जबकि आपको जानकर आश्चर्य होगा, भुवनेश्वर ने इसमें लीस्ट स्थान पाया था। जी हां, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर जो है वो इस इंडेक्स में लीस्ट पर आई थी, यानी कि सबसे बॉटम पर चली गई थी। तिरुवनंतपुरम, कोच्चि, और चंडीगढ़, ये जो थे ये टॉप पर थे, ये सिटी में थे। क्वालिटी एजुकेशन की बात कर रहा हूं मैं, क्वालिटी एजुकेशन की, कंफ्यूज मत होना। पावर्टी इंडेक्स हमने देख ही लिया। आईपीएफ स्मार्ट पुलिसिंग इंडेक्स में आंध्रा ने टॉप किया है। एयर क्वालिटी इंडेक्स में दिल्ली, कोलकाता, मुंबई जो है वो मामला बिगाड़ दिए हैं। विश्व के 10 सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में 3 भारत के हैं। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत का रैंकिंग 10वां आया है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक। नेशनल लॉजिस्टिक इंडेक्स में गुजरात जो है वो टॉप पर आया है। और ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स में इंडिया का रैंक 18वां रहा है। पब्लिक अफेयर इंडेक्स में केरला ने टॉप किया है गवर्नेंस परफॉर्मेंस में। और अभी हाल ही में गुड गवर्नेंस इंडेक्स भी आया, किसने जारी किया था? हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने जारी किया था। गुड गवर्नेंस इंडेक्स अभी आया था, इस पर किसने टॉप किया है? इस पर टॉप करने वाला राज्य है गुजरात। इस पर टॉप करने वाला राज्य कौन है? गुजरात है। आ गई बात समझ में? ये क्या है? गुजरात में। कर्नाटक ने स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स 2020 में टॉप किया है। देखो जिसको पढ़ना है पढ़ो चुप्पे चाप, जिसको नहीं पढ़ना है चुप्पे चाप निकल जाओ बिना बकवास किए। कर्नाटका ने टॉप किया है स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स। जितने जो स्लाइड तुम्हारे पास है ना, इसको बनाने में ही कम से कम एक घंटा लगता है। चार जगह वेबसाइट पे जाना पड़ता है, चार जगह डेटा लगना पड़ता है, तब जाके एक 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 स्लाइड प्रिपेयर होती है। और इस मेहनत का तुमको कोई मोल नहीं है, तुमको सिर्फ आना है, बकवास करना है, क्योंकि फ्री की बच्चियां मिल रही है आराम से, फ्री में मिल रहा है। कोई वो कोई भंडारे खाना किस क्या होता है, उसको फेंको इधर उधर, वो वाली स्थिति बना रखी है तुम लोगों ने। अरे पढ़ने में ढंग से मन लग जाए ना तो जो बताता हूं उतने में ही काम हो जाएगा, कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन तुम्हारी आदत है भटकने की, क्योंकि जब जब पढ़ाया जा रहा है तो पढ़ना नहीं है, फालतू की बकवास करनी है। सुबह सुबह मूड मत खराब करो मेरा, रात भर जागा हूं, बैठ के Current Affairs बनाया हूं। इंडिया जो है वो 79 रैंकिंग पे है world justice project rule of law index में। वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग रिपोर्ट में इंडिया का रैंकिंग 56 है और ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स में इंडिया का रैंकिंग 71 है। अभी साइट हटा, अभी ये स्लाइड हटा दूंगा, पूछूंगा एक रैंकिंग नहीं बता पाओगे। एक बार फिर से देख लीजिए, एशिया पावर इंडेक्स में इंडिया 4 पर है। तेल अवीव जो है वो आपका लिविंग इंडेक्स में वर्ल्ड वाइड पर सबसे महंगा शहर है। अहमदाबाद जो है वो चीपेस्ट शहर है, अहमदाबाद चीपेस्ट शहर आया था इसमें। अहमदाबाद जो है वो विश्व में सूची में सबसे सस्ते शहरों में से एक था। अब तुमको पीडीएफ नहीं मिल पा रहा, पीडीएफ हर रोज पढ़ता है यार, बोले हैं ड्राइव लिंक सेव कर लो अपने पास। अगला जानकारी, भारत कब यूएनएससी की आतंकवाद निरोधी समिति की अध्यक्षता करेगा? जैसा कि आप सभी को पता है कि वर्तमान समय में भारत यूएनएससी का अस्थायी मेंबर के रूप में सदस्य है और अगस्त माह में भारत ने इसकी अध्यक्षता भी की थी।
अगस्त माह में क्या किया था भारत जो था वो इंडिया का, इंडिया जो था वो यूएनएससी का सिक्योरिटी काउंसिल का अध्यक्ष बना था। एक्चुअल में यूएनएससी में 15 सदस्य होते हैं, जिसमें से 5 परमानेंट होते हैं और 10 नॉन परमानेंट होते हैं। तो भारत वर्तमान समय में नॉन परमानेंट के लिए 2 साल के कार्यकाल के लिए चल रहा है, 2021 से लेकर 2023 तक, और दिसंबर 2022 में हमारे पास अध्यक्षता फिर से आएगी। एक्चुअल में इन 15 सदस्यों के बीच में ये जो अध्यक्षता है ये रोटेट होती रहती है, लेकिन यहां पर बात यूएनएससी की अध्यक्षता की नहीं हो रही है। यहां पर जो बात हो रही है वो है आतंकवाद निरोधी समिति की अध्यक्षता। अब इस अध्यक्षता करने से भारत को फायदा क्या होगा? भारत पाकिस्तान के ऊपर थोड़ा सा आतंकवाद संबंधी मुद्दों पर दबाव बना सकता है। इवन चीन पर भी जो आतंक, चीन की सीमा रेखा पर भी जो आतंकवाद पनप रहा है उस पर भी दबाव भारत बना सकता है। तो फिलहाल इसकी जो अध्यक्षता करने वाला है भारत, वो करेगा जनवरी 2022 में। कब करेगा? जनवरी 2022 में आतंकवाद निरोधी समिति यानी यूएनएससी एंटी टेररिज्म कमेटी की गठित करेगा। ठीक है, याद रखिएगा। भारत 10 साल बाद यानी जनवरी 2022 में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवाद निरोधी समिति की अध्यक्षता करने वाला है और यह संकल्प जो है 1373 में के तहत इस समिति का गठन किया गया था। अगर हम बात करें तो संयुक्त राष्ट्र महासभा के 74वें सत्र के दौरान भारत को वर्ष 2021 और 22 की अध्यक्ष के लिए अस्थायी सदस्यता के लिए चुना गया था। भारत का दो वर्षीय कार्यकाल 1 जनवरी 2021 से शुरू हुआ। कब शुरू हुआ? 1 जनवरी 2021 से। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने सदस्य हैं? 15 सदस्य हैं, जिसमें से 3 जो हैं वो मेन है, जैसे चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन और अमेरिका। भारत लगातार स्थायी मेंबरशिप के लिए कोशिश कर रहा है, लेकिन अब इसमें दिक्कत यह हो जाती है कि चीन अड़ंगा लगा देता है। यूएनएससी में भारत का यह 8वां कार्यकाल है। कौन सा कार्यकाल है? 8वां कार्यकाल है। और अभी हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जब इसकी बैठक की अध्यक्षता की थी तो वो ऐसा करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री बन गए थे। इससे पहले पीवी नरसिम्हा राव पीवी नरसिम्हा राव कोशिश कर रहे थे जब उन्होंने यूएनएससी की बैठक में भाग लिया था, लेकिन उस समय वो इसकी अध्यक्षता नहीं कर पाए थे। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बात की जाए तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद आर्टिकल 23 चार्टर के आर्टिकल 23 के अंतर्गत 5 अंगों में शामिल है। संयुक्त राष्ट्र महासभा सॉरी 6 अंगों में शामिल है। अन्य जो हैं वो हैं संयुक्त राष्ट्र महासभा, ट्रस्टीशिप काउंसिल, आर्थिक और सामाजिक परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और सचिवालय। अब इंपॉर्टेंट बात क्या बन सकती है, इस न्यूज से आपको क्या लेकर जाना है? इस न्यूज से आपको घर ये लेकर के जाना है कि भारत इसकी अध्यक्षता कब करने वाला है? जनवरी 2022 में। किसकी अध्यक्षता करने वाला है? आतंकवाद निरोधी समिति की। और ये इसमें उसमें भारत का कौन सा कार्यकाल चल रहा है? यूएनएससी में भारत का 8वां कार्यकाल चल रहा है। कितने साल के लिए चुना गया है? 2 साल के लिए चुना गया है, 2021 और 22। अगस्त 2021 में हमने अध्यक्षता कर ली है, एक महीने के लिए हमें अध्यक्षता मिली थी। अब दिसंबर 2022 में हमें फिर से इसकी अध्यक्षता एक बार फिर से मिलेगी, क्योंकि इसकी अध्यक्षता हर साल हर महीने रोटेट करती रहती है जो इसके सदस्य होते हैं। इसके 5 स्थायी मेंबर हैं, चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन, अमेरिका, जिनके पास वीटो पावर होता है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का मेन काम यही होता है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा बनाए रखना।
भारत लगातार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अपनी एक स्थायी सीट को खोज रहा है, लेकिन चीन हमेशा अड़ंगा लगा देता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किसे वैश्विक पर्यावरण और जलवायु कार्रवाई नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Global environment climate action citizen award ये सम्मानित किए गए हैं ग्रीन मैन के नाम से मशहूर आपके विरल देसाई। ग्रीन मैन के नाम से मशहूर आपके विरल देसाई जो हैं वो इस अवार्ड से सम्मानित किए गए हैं। अब आप देख पा रहे हैं, जैसा लग रहा है कि ये अवार्ड दुबई में दिया गया है, बिल्कुल तस्वीर ऐसी लगी हुई है कि बिल्कुल समझ में आ रहा है कि ये अवार्ड जो है उनको दुबई में दिया गया है। तो that is the right answer will be D. ठीक है, तो विरल देसाई जिन्हें ग्रीन मैन के नाम से जाना जाता है और उनके वैश्विक पर्यावरण और जलवायु कार्रवाई नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। विरल देसाई एकमात्र भारतीय हैं जिन्हें इस तरह का सम्मान दिया गया है। ग्यारह देशों की 28 हस्तियों को पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। विरल देसाई और अन्य विजेताओं को 23 दिसंबर को संस्कृति युवा संस्थान द्वारा भारत गौरव सम्मान से सम्मानित किया गया है। संस्कृति युवा संस्थान सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? विरल देसाई को। विरल देसाई का संबंध सूरत से है। ये सूरत का एक उधना रेलवे स्टेशन है, उन्होंने इसको ग्रीन रेलवे स्टेशन में तब्दील कर दिया। विरल देसाई ने कहा कि इस मॉडल को अन्य स्थानों पर दोहराने पर और बड़े पैमाने पर वृक्षारोपण करने की भी इच्छा व्यक्त की है। भारत गौरव सम्मान जो है ये भारत के विभिन्न क्षेत्र की प्रमुख हस्तियों को दिया जाता है। ये उन लोगों को दिया जाता है जो सामाजिक रूप में उल्लेखनीय योगदान करते हैं। लेकिन अभी हमने क्या पढ़ा, एक अवार्ड पढ़ा जो पर्यावरण से जुड़ा हुआ था। पर्यावरण से जुड़े हुए दो अवार्ड जो विश्व में सर्वाधिक मान्यता प्राप्त है, टाइलर प्राइज तो है ही, टाइलर प्राइज आपका पवन सुखदेव को मिला था। इसके अलावा दो और अवार्ड हैं जो बहुत ज्यादा मान्यता प्राप्त हैं। एक है गोल्डमैन इन्वायरमेंट प्राइज, जिसे ग्रीन नोबल भी कहा जाता है। जिसे क्या कहा जाता है? ग्रीन नोबल, हरा नोबल। ये इस बार छह लोगों को दिया गया था। इन छह लोगों के नाम आपको याद करने पड़ेंगे। और ये है सैरोन लेविन। सैरोन लेविन जो है ये यूनाइटेड स्टेट्स से हैं। ग्लोरिया मजीगा कोमोतो ये मलावी से हैं। थाई वान गुएन फ्रॉम वियतनाम से हैं। माइडा बिलाल जो है बोस्निया से हैं। और हॉर्जेंगवा केमो हराता जापान से हैं। लिज चिक चुराए जो है पेरू से हैं। अब नाम थोड़े से कठिन है बट एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। इतना तो याद ही कर लीजिए कि ग्रीन नोबल कितने लोगों को दिया गया था, छह लोगों को दिया गया, ये तो याद कर सकते हो। इसके अलावा एशिया पर जो सबसे बड़ा अवार्ड होता है एनवायरमेंट को लेकर के, वो है सिक्स्थ छठा Asia environment enforcement award, Asia पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार। ये स्वयं मलिक, अजय कुमार साहू, घनश्याम महंता, संजीव राउत, क्योंझर फॉरेस्ट डिवीजन और department of forest environment government of Orissa, इन सबको ये अवार्ड दिया गया है। तो एशिया प्रवर्तन पुरस्कार याद रखिएगा। इसके अलावा अभी हाल ही में जो अवार्ड दिए गए, जैसे अभी UN women's award in leadership commitment, ये किसको दिया गया है? ये दिव्या हेगड़े को दिया गया है। ये मैंने आपको दो दिन पहले बताया। ये किसको दिया गया है? दिव्या हेगड़े को। बताया था आपको कि बेरू इन्वायरमेंट करके उडुपी कर्नाटक की है, उनको पर्यावरण के लिए ये पुरस्कार दिया गया है यूएन द्वारा। Best female debut honour in Paralympic award Avani Lekhara.
अवनी लेखारा, ये आपका करंट अफेयर रिवीजन है। Avani Lekhara. Time magazine athlete of the year, ये किसको दिया गया? सिमोन बाइल्स को। ये किसको दिया गया? सिमोन बाइल्स को, अमेरिकन एथलीट है। Global entrepreneur of the award, ये मिला है आपका कुमार मंगलम बिरला को। ये किसको मिला है? कुमार मंगलम बिरला को। कुमार मंगलम बिरला को, आदित्य बिरला ग्रुप से हैं, कुमार मंगलम बिरला को। रामानुजन प्राइज किसको मिला है? अनीता देसाई को। अनीता गुप्ता, नीना गुप्ता, सॉरी माफी चाहूंगा, नीना गुप्ता, नीना गुप्ता। रामानुजन प्राइज मिला है ना, एएसआई की है, आईएसआई यानी कि इंडियन स्टैटिकल इंस्टीट्यूट, ठीक है। छप्पनवा ज्ञानपीठ अवार्ड, छप्पनवा मिला है नीलमणि फूकन को। किसको मिला है? नीलमणि फूकन को। बने रहोगे सब याद रहेगा, कहीं जाने की जरूरत नहीं। सत्तावनवा ज्ञानपीठ अवार्ड मिला है दामोदर मौजे को। शेयर कराओ भाई, ये अच्छा नहीं लगता इतने लोग कम लोग आते हो। India international trade fair gold medal जीता बिहार ने। Women of the year Anju Bobby George, Anju Bobby George. Women of the year world athletics का Anju Bobby George. Doctor Swaminathan award V Praveen Rao, हरित क्षेत्र में काम करने के लिए दिया जाता है, V Praveen Rao. Indira Gandhi peace prize, Indira Gandhi शांति पुरस्कार प्रथम नाम की संस्था को, प्रथम एक एनजीओ है, रुकमणी बनर्जी इसकी हेड है। कौन इसकी हेड है? रुकमणी बनर्जी जो है वो इसकी हेड है। इनको अभी ईरान प्राइज भी मिला था, कई बार बता चुका हूं। Tata literature life time Anita Desai, Anita Desai को। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन वाला life time achievement Prakash Padukone, Deepika Padukone के पापा। किसी ने 83 देखी क्या, कैसी है? BBC sports personality of the year, BBC sports personality of the year ये किसको दिया? BBC sports personality of the year ये अभी हाल ही में दिया गया, किसको दिया गया? बीबीसी नहीं दिया गया स्पोर्ट्स पर्सनालिटी, ये बीट बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन वाला था। बीबीसी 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 बोलो भाई, BBC sports personality of the year ये अवार्ड किसको दिया गया? ये नहीं याद है किसी को। बीबीसी प्रवीण राव को दिया गया है। हाँ, एमा राधा कानू कहाँ की हैं? यही मैं तो जानना चाह रहा था। एमा राधा कानू राइट आंसर है, ब्रिटेन की हैं। कहाँ की हैं? ब्रिटेन की। रिपीट कर लें एक बार। UN women award for leadership commitment Divya Hegde, best female debut honour in Paralympic award Avani Lekhara, Time magazine athlete of the year Simone Biles, global entrepreneur award Kumar Mangalam Birla, Ramanujan prize Neena Gupta, छप्पनवा ज्ञानपीठ अवार्ड नीलमणि फूकन, सत्तावनवा ज्ञानपीठ अवार्ड दामोदर मौजे, आठवां international India international trade fair gold medal Bihar, world athletics women of the year Anju Bobby George, doctor Swaminathan award V Praveen Rao, Indira Gandhi Shanti Puraskar प्रथम Rukmini Banerjee, Tata literature award life time Anita Desai, BWF life time achievement award Prakash Padukone और BBC sports of the year Emma Raducanu. ठीक है जी, ब्रिटेन बता दिए थे, कोई बात नहीं, चलो आगे चलते हैं। भारत ने कितने चीनी उत्पादों पर एंटी डंपिंग शुल्क लगाया है? सर ये एंटी डंपिंग शुल्क क्या होता है? देखो कभी कभी क्या होता है ना कि जिस आदमी के पास मान लो पैसा होता है और वो चाहता है कि पूरे मार्केट में ऐसी तैसी कर दें, तो वो अपना प्रोडक्ट इतने कम दाम पर बेचता है ताकि पब्लिक सर्वाइव ना कर पाए, जो मार्केट में अन्य कंपनियां हैं वो सर्वाइव ना कर पाए। पिछले कुछ दिनों से चाइना हमारे साथ ऐसा ही कर रहा है। जो चीज चाइना में सौ रुपए की बिकती है वो चाइना भारत में सत्तर से अस्सी रुपए में बेच रहा है, ताकि जो यहाँ के जो लोकल वेंडर हैं वो खत्म हो जाएं और चाइना वाला माल लेने लगे। तो इस पर भारत सरकार की नजर गई और इस सर, भारत सरकार ने जब इस तरीके की चीजों को देखा तो पांच चीजों पर एंटी डंपिंग शुल्क लगा दिया। डंपिंग का मतलब ही यही होता है कि अगर आपके देश में वो चीज सौ रुपए की है और आप किसी और देश में उसे सत्तर से अस्सी रुपए यानी कम रेट पे बेचते हैं, इसका मतलब आप उस माल को वहां पर डंप करना चाह रहे हैं। और ऐसा ना हो इसलिए इस देश की सरकार आप पर क्या लगा देती है, एंटी डंपिंग शुल्क लगा देती है। इससे क्या होगा कि आपकी अगर मान लीजिए चीज सौ रुपए की आप सत्तर अस्सी रुपए में लेकर आए भी, तो यहां पर आप, आप लग गया आपके ऊपर एंटी डंपिंग शुल्क, यानी आपकी चीज हो गई एक सौ दस रुपए, तो आप यहां पर बेचना बंद कर देंगे। तो ऐसा भारत ने क्यों किया? क्योंकि लोकल लेवल पर चाइना जो है इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट में खासकर एल्युमिनियम, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन आर थर्टी टू जिसे फ्रेयान गैस वगैरह बनाई जाती है, सिलिकॉन सीलेंट, सोडियम हाइड्रोसल्फाइड और हाइड्रोफ्लोरोकार्बन मिश्रण के उत्पादों पर यह शुल्क लगाया गया है। और यह शुल्क इसलिए लगाया गया है ताकि जो आयात हो रहा है, जो बाहर से माल यहां पर आ रहा है, आयात मतलब आना, निर्यात मतलब जाना, आया आयात मतलब आया और निर्यात मतलब गया। तो भारत ने स्थानीय निर्माताओं को सस्ते आयात से बचाने के लिए एंटी डंपिंग शुल्क लगा दिया है कि अब तुम करो नौटंकी। तो फिलहाल ये याद रखिएगा पांच चीजों पर लगाया गया है। इसके अलावा भारत ने संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब, ओमान, ईरान से भी कालिकी नेट जिप्सम पाउडर के आयात पर भी पांच साल के लिए यह शुल्क लगा दिया है। तो पांच साल तक अब चाइना जो है इस तरीके के सस्ते माल जो है वो भारत में नहीं बेच पाएगा। ठीक है, सेल को मिला है गोल्डन पीकॉक एक और, बहुत सही है। ठीक है, अब देखो होता क्या है ना कि कुछ चीजें हम करते हैं, कुछ चीजें वो करते हैं। जैसे भारत और चीन एक दूसरे को कौन सी चीजें आयात करते हैं, तो भारत खासकर चाइना से इलेक्ट्रॉनिक सामान ज्यादा लेता है, electronic circuit, telephone equipment, video phone, sound recorder, TV camera, transistor, semiconductor, auto component, fertiliser, antibiotic. जब भी चीन जो है भारत से लौह अयस्क, पेट्रोलियम ईंधन, कार्बनिक रसायन, refined copper, cotton yarn, sea food, काली मिर्च, वनस्पति तेल, वन वसा, ग्रेनाइट ब्लॉक, बिल्डिंग स्टोन और रॉक कॉटन का आयात करता है।
लेकिन फिर भी हम जो हैं वो चाइना से खरीदते ज़्यादा हैं, बेचते कम है, इसीलिए हमारा जो चाइना के साथ ट्रेड रहता है वो डेफिसिट में रहता है। तो चाइना इंडिया जो ट्रेड है वो हमारा घाटे में चलता है। घाटे का मतलब ये है कि हमारे देश से पैसा उधर ज़्यादा जाता है, उधर से आता कम है। तो ये मामला हमारा शायद है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। वाइस एडमिरल किनको अभी हाल ही में भारतीय नौसेना का एकेडमी कमांडेंट नियुक्त किया गया? पहली बात तो क्या प्रश्न बन सकता है, यही बनेगा कि भाई भारतीय वाइस एड किसको भारतीय नौसेना अकेडमी का कमांडेंट नियुक्त किया गया है, तो वो है पुनीत बहल। राइट आंसर क्या है? पुनीत बहल। विवेक राम चौधरी कौन है? विवेक राम चौधरी जो है ये आपके सत्ताईसवें चीफ ऑफ एयर स्टाफ है। आर हरि कुमार कौन है? आर हरि कुमार जो है ये आपके पच्चीसवें vice sorry chief of naval staff है। रवनीत सिंह कौन है? रवनीत सिंह छत्तीसवें vice chief of naval staff है, छत्तीसवें vice chief of naval staff है, इसको याद रखिएगा। रवनीत सिंह नहीं, sorry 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 S N Ghormade हैं वो वाइस चीफ ऑफ, ये तो डिप्टी चीफ है। एस एन घोरमडे बता दिया मैंने, एस एन घोरमडे जो है वो छत्तीसवें vice chief of naval staff है। रवनीत सिंह क्या है? रवनीत सिंह आपके ये deputy chief of naval staff है, ये deputy chief of naval staff है। Ravneet Singh deputy chief of naval staff है। तो ये नौसेना एकेडमी है कहां पर, ये ध्यान रखिएगा, ये केरल में है। ये कहां पर है? केरल में है। ये नौसेना एकेडमी कहां पर है? केरल में है। तो वाइस एडमिरल पुनीत सिंह, पुनीत बहल को 26 दिसंबर 2021 को भारतीय नौसेना एकेडमी एजीमाला का कमांडेंट नियुक्त किया गया है। यह केरल के कन्नूर जिलों में स्थित है और भारतीय नौसेना में शामिल सभी अधिकारियों के बुनियादी प्रशिक्षण ये प्रदान करता है। वह जुलाई उन्नीस सौ चौरासी में फ्लाइंग फ्लाइंग ऑफिसर के रूप में फ्लैग ऑफिसर के रूप में भारतीय नौसेना में शामिल हुए। उन्हें 2020 में अति विशिष्ट सेवा पदक, 2015 में विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया है। उन्होंने छह अलग अलग तरीके के विमान भी उड़ाए हैं, उन्हें परिचालन में अनुभव भी है और वो एक बढ़िया गोताखोर भी हैं। तो फिलहाल नौसेना एकेडमी के हेड कौन बनाए गए हैं? पुनीत बहल। अभी हाल ही में कई सारे सचिव नियुक्त किए गए, जिनमें से एक सचिव के बारे में हम यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं कि इस्पात मंत्रालय के नए सचिव कौन बनाए गए हैं। तो देखा जाए तो नरेंद्र कोलापन जो है, इनको अभी हाल ही में क्या किया गया है, दक्षिण अफ्रीका में आपका जो वहां का सुप्रीम कोर्ट है वहां पर नियुक्त किया गया है। प्रदीप कुमार रावत को चाइना का एम्बेसडर बना दिया गया है, चाइना में भारत का एम्बेसडर जो है। Sambit Patra ITDC Indian tourism Indian Indian tourism development corporation के निगम के अध्यक्ष बनाए गए हैं। बचते हैं संजय कुमार सिंह। तो इस्पात मंत्रालय के नए सचिव कौन बनाए गए हैं? संजय कुमार सिंह बनाए गए। न्यूज में काफी जानकारी है, थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति यानी कि appointment committee of union cabinet ने कई पदों पर आईएएस अधिकारियों की नियुक्तियों की मंजूरी दी है। वरिष्ठ आईएएस अधिकारी लीना नंद्रन को लीना नंद्रन को पर्यावरण यानी कि ministry of environment and forest climate change का सचिव बनाया गया। सचिव याद कीजिए, सचिव पूछे जाते हैं।
इसके अलावा वो रामेश्वर प्रसाद की स्थान लेंगी। वर्तमान समय में उपभोक्ता एवं खाद्य मंत्रालय में थी। संजय कुमार सिंह को इस्पात मंत्रालय में सचिव बनाया गया है, जबकि रोहित कुमार सिंह को उपभोक्ता मामले का सचिव बनाया गया है। रोहित कुमार सिंह संस्कृति मंत्रालय में थे। अब आईएएस अधिकारी पंकज जैन को पेट्रोलियम और प्राकृतिक मंत्रालय में गैस मंत्रालय में नया सचिव बनाया गया, जबकि मनोज जोशी 31 दिसंबर को दुर्गा शंकर मिश्रा के सेवानिवृत्त होने के बाद आवास एवं शहरी मामलों के सचिव के रूप में कार्यभार संभालेंगे। वरिष्ठ अधिकारी भरत लाल को लोकपाल का सचिव बनाया गया है। Then the most important is Bharat Lal, सबसे इंपॉर्टेंट भरत लाल है, इनको याद रखिएगा। इन्हें लोकपाल का सचिव बनाया गया है। भारत के पहले लोकपाल कौन है? भारत के पहले लोकपाल कौन है? पीसी घोष। पीसी घोष, पिनाकी चंद्र घोष जो है वो भारत के पहले लोकपाल हैं, इनको याद रखना। सबसे इंपॉर्टेंट मैंने बताया कि यही है लोकपाल वाले। संजय कुमार सिंह याद रखिएगा, इस्पात मंत्रालय है। और यहां पर खाद्य एवं मामले उपभोक्ता मामलों का जो बनाया गया है वो किसको बनाया गया, कहां गया? हाँ, ये रोहित कुमार सिंह यहीं पर लिखा हुआ है। रोहित कुमार सिंह जो है ये उपभोक्ता मंत्रालय के सचिव बनाए गए हैं। केंद्र ने किस अधिकार को निजता के मौलिक अधिकार का हिस्सा माना है? ये कैसा प्रश्न हुआ सर? देखिए, कई समय से कई जगह पे कानून है कि मान लीजिए आपका कोई डेटा कहीं पर पड़ा हुआ है, या मान लीजिए आपको कोई सजा हुई, या आपने कोई कांड कर दिया, या आपका कोई भी किसी भी तरीके का डेटा कहीं पर भी पड़ा हुआ है, नेट पर कहीं पड़ा हुआ है, तो ऐसे में आप चाहते हैं कि वो डेटा वहां से हटा दिया जाए। भूलने का अधिकार ये नहीं कि आप आपसे कोई पूछा जा रहा है आप कह दो नहीं मैं भूल गया, ये नहीं भूलने का अधिकार। भूलने का अधिकार ये है, राइट टू बी फॉरगेटन, ये है भुलाए जाने का अधिकार। मतलब कि अगर आपको लगता है कि वो जानकारी आपके मुताबिक ठीक नहीं है, आपकी पब्लिक छवि खराब हो रही है, तो आप उसे अपनी जानकारी को उस जगह से हटवा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट में मान लीजिए आप कोई आदमी है जिसको सजा सुना दी गई, सजा के बाद मान लीजिए वो बरी हो गया। अब बरी होने के बाद वो चाहता है कि अब मैं बरी हो गया हूं, लेकिन कभी-कभी लोग मेरे नाम के बारे में सर्च करते हैं तो मेरे नाम का उनको पता चल जाता है, मैं नहीं चाहता हूं कि उनको मेरी पिछली जिंदगी के बारे में पता चले। तो ऐसे में भूलने के अधिकार को मौलिक अधिकार का दर्जा दे दिया गया है सर केंद्र सरकार द्वारा कि भाई ऐसा करना कोई गुनाह नहीं है। दिल्ली हाई कोर्ट में बताया गया है, अभी इसके ऊपर निर्णय आएगा तो देखा जाएगा। फिलहाल भारत में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि इस तरीके के प्रावधान को रखा जाए, यानी आप इसकी डिमांड नहीं कर सकते, कानूनन रूप से इसका कोई प्रावधान नहीं है, आप इसको लेकर के जा नहीं सकते। तो केंद्र सरकार ने दिल्ली उच्च न्यायालय को बताया कि भूलने का अधिकार निजता के मौलिक अधिकार का हिस्सा है। भुलाए जाने का अधिकार या भूल जाने का अधिकार किसी व्यक्ति को इंटरनेट की निजी जानकारी हटाने की अनुमति देता है। सरकार ने कहा कि पर्सनल प्रोटेक्शन डेटा बिल में भी भूलने का अधिकार का प्रावधान किया गया है। मई 2019 में प्रतिभा एम सिंह ने भी कहा था, जो दिल्ली उच्च न्यायालय की उप न्यायमूर्ति थी, उन्होंने कहा था कि अकेले रहने का अधिकार और भूलने का अधिकार निजता के अधिकार का हिस्सा है। ऐसा 2018 में यूरोपीय संघ ने भी अपनाया, 2015 में रूस ने भी एक कानून बनाया और तुर्की और साइबेरिया में भी इसको पूरी तरह से मान्यता प्राप्त है। अभी होता क्या है कि मान लीजिए आपने कहा कि मेरा डेटा आप डिलीट कर दीजिए, सुप्रीम कोर्ट में आपका डेटा पड़ा हुआ था, आप सुप्रीम कोर्ट बोलेगा कि मैं आपका डेटा डिलीट नहीं करूंगा क्योंकि इससे कुछ चीजें और आती हैं, तो आप अभी कुछ नहीं कर सकते, लेकिन जब इसके ऊपर कानून आ जाएगा तो आप ऐसा कर सकेंगे। वैसे देखा जाए तो संविधान द्वारा हमें सात अधिकार प्राप्त थे, लेकिन अब केवल छह ही मौलिक अधिकार बचे हैं। एक है संपन्नता, समानता का अधिकार अनुच्छेद चौदह से अठारह के बीच में, समता स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से बाईस के बीच में, संपत्ति रखने का अधिकार अब है नहीं, इसको बत्तीस में डाल दिया गया है, शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस से चौबीस, धार्मिक स्वतंत्रता अधिकार पच्चीस से अट्ठाईस, शिक्षा और सांस्कृतिक अधिकार उनतीस से तीस और संवैधानिक उपचारों के अधिकार अनुच्छेद बत्तीस, इसको याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, नहीं, इस समय वर्तमान समय में आपके सुप्रीम कोर्ट में चार जज हैं, तीन अभी अपॉइंट की गई हैं, एक का आपकी बीवी नागरत्ना, एक हिमा कोहली और एक का नाम है बेला एम त्रिवेदी। ये तीन अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में अपॉइंट की गई हैं। सुप्रीम कोर्ट में वर्तमान समय में जजों की संख्या आपके चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को मिलाकर के तैंतीस है, आज की डेट की बात कर रहा हूं। और याद रखिएगा कि बीवी नागरत्ना हो सकता है कि पहली भारतीय मुख्य न्यायाधीश बने, है ना, अभी तक कोई महिला मुख्य न्यायाधीश नहीं बना, भारतीय महिला मुख्य न्यायाधीश। किस राज्य में विश्व संगीत तानसेन उत्सव का आयोजन किया जा रहा है? तो हर साल ये मध्य प्रदेश में आयोजन किया जाता है, क्योंकि तानसेन उत्सव जो है, समारोह जो है, ये बड़ा समारोह होता है, इसमें कई सारे कवि वगैरह भाग लेते हैं। इसका याद रखिएगा सत्तानवां संस्करण है, यानी कि नाइन्टी सेवन एडिशन है। इस बार तानसेन, इसमें तानसेन सम्मान दिया जाता है, लेकिन इस बार सरकार ने तानसेन सम्मान नहीं दिया है, जबकि कालिदास सम्मान दिया है। कालिदास सम्मान जो है वो पंडित कार्तिक कुमार मुंबई और पंडित विक्कू नारायण चेन्नई को दिया गया है। इस बार कालिदास सम्मान से कौन सम्मानित किए गए हैं? पंडित कार्तिक कुमार और पंडित विक्कू कुमार। कहां पर हो रहा है? मध्य प्रदेश में होता है। कब से कब तक हो रहा है? पच्चीस से तीस दिसंबर, ठीक है। किस लेखक के द्वारा द मोदी गैम्बिट, कल ऐड हो जाएगा, स्पेशल डे एक दिन बाद ऐड करता हूं मैं, जब उसकी थीम वगैरह मुझे पता चल जाती है। आप परेशान ना हो, आप पढ़ते रहिए, आपका सब कुछ होगा। हाँ जी, किस लेखक द्वारा मोदी गैम्बिट डिकोडिंग मोदी 2.0 नामक पुस्तक लिखी गई है? तो यह पुस्तक लिखी गई है संजू वर्मा द्वारा। संजू वर्मा द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है। इसके अलावा ये एक अर्थशास्त्री और भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, उन्होंने पुस्तक लिखी है the Modi gambit decoding Modi 2.0। तो उनकी पिछले दो साल की उपलब्धियों को इसमें दर्शाया गया है। अभी हाल ही में जो पुस्तकें चर्चा में रही, जैसे द मिडवे बैटल, ये गौतम चिंतामणि की थी, ये भी मोदी जी के ऊपर लिखी गई है, ये पुस्तक भी मोदी जी के ऊपर है। Cinema of Satyajit Ray Bhaskar Chattopadhyay, AIIMS में एक जंग लड़ते हुए Ramesh Pokhriyal Nishank, not just cricket Pradeep magazine, writing for my life Ruskin Bond, the origin story of Indian state India state V S Srinivasan, Veer Savarkar the man who could prevented partition Uday Mahurkar, और stars in sky Divya Dutta, Lal Salaam Smriti Irani, cooking to save life Abhijit Banerjee, ये वही है नोबल नोबल वाले, और प्राइस प्रेजुडाइज एंड पंडितरी शशि थरूर, ये किसकी पुस्तक है? ये शशि थरूर की है।
अन्य में देखा जाए sunrise over Ayodhya Salman Khurshid, actually I met them a memoir Gulzar, custodian of trust Rajnish Kumar, Jayadratha Rao economics Gandhi, chronicle from the land of happiest people on earth Wole Soyinka, और secret of balancing work and family Indra Nooyi, और बैटल ऑफ रेजांगला कुलप्रीत यादव। ठीक है, इसे याद रखिएगा। और अभी हाल ही में हमारे योगी जी के ऊपर भी एक पुस्तक लिख दी गई, the monk who transform UP. ये पुस्तक चर्चा में रहेगी, देखना चाहें। The monk who transform UP, ये किसने लिखी है? शांतनु गुप्ता ने। ये पुस्तक किसने लिखी है? शांतनु गुप्ता ने। गौतम चिंतामणि ने क्या लिखी है? मिडवे बैटल, याद रखिएगा। हाल ही में किसने global sponsor of the year का पुरस्कार जीता है? तो global sponsor of the year का पुरस्कार जो जीता है वो अडानी ग्रीन ने जीता है। टीवीएस मोटर्स ने भी अभी हाल ही में ग्रीन एनर्जी अवार्ड जीता था, ग्रीन एनर्जी अवार्ड जीता था। अडानी ग्रीन के बारे में आपको पता ही है कि भाई ये भारतीय बिजनेसमैन टाइकून है जो गौतम अडानी के स्वामित्व वाली अडानी समूह की एक अक्षय ऊर्जा शाखा कंपनी है, जिसे ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने project finance international global sponsor of the year का पुरस्कार जीता है, जिससे वह ऐसा करने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई है। एक आधिकारिक विज्ञप्ति के अनुसार 2030 तक 45 जीडब्ल्यू यानी कि गीगावाट अक्षय ऊर्जा उत्पादन क्षमता विकसित करने के लिए एक ही मंच पर उन्होंने बनाया है। कुमुथी सोलर पावर प्लांट आपने सुना होगा, कुमुथी सोलर पावर प्लांट जो है वो अडानी ग्रीन द्वारा ही डेवलप किया गया था, इस वजह से इनको ये पुरस्कार दिया गया है। कह रहे हैं मोदी के फूफा हैं ये। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मींदम मंजपाई योजना शुरू की है? मींदम मंजपाई योजना जो है दोस्तों, ये प्लास्टिक को रिमूव करने के लिए योजना है कि प्लास्टिक बैग का जो लोग प्रयोग करते हैं वो इसका प्रयोग ना करें, उनको कपड़े के थैले दिए जाएंगे। तो ये योजना तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने जनता द्वारा कपड़े के थैलों को उपयोग को बढ़ावा देने के लिए और प्लास्टिक थैलियों को उपयोग को प्रोत्साहित करने के लिए मींदम मंजपाई योजना शुरू की है। पीले कपड़े के थैले या मंजापाई के इस्तेमाल के जागरूकता अभियान जैसा तमिल में कहा जाता है, मतलब कि मींदम मंजापाई का मतलब होता है पीले कपड़े का थैला। तो 2019 से 14 प्रकार के प्लास्टिकों के उत्पादन, उपयोग, भंडारण, वितरण, परिवहन, बिक्री पर भी प्रतिबंध लगा दिया था। ऐसा आपका केंद्र सरकार ने भी किया है कि प्लास्टिक के ऊपर काफी प्रतिबंध लगे हैं। पहला स्टेट है जो बच्चों को वैक्सीन देने वाला है कोविड की। करप्पुर कलमपारी कलमकारी पेंटिंग और कला कुर्ची वुड कार्विंग को अभी हाल ही में जीआई टैग दिया गया। स्टेट गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में नौ मिनिस्ट्रीज का नाम चेंज कर दिया, नौ मंत्रालय का नाम चेंज कर दिया। इसके अलावा इन्होंने एक काम और किया कि इन्होंने अपना स्टेटहुड डे जो है वो एक नवंबर की जगह 18 जुलाई को मनाने का फैसला किया है। देश का पहला थ्री डी प्रिंटेड हाउस आपका आईआईटी मद्रास कैंपस में डेवलप किया गया। गौसल्या शंकर ये तमिलनाडु से ही बिलोंग करती हैं, इनको UN international women of courage award से सम्मानित किया गया। ये पहली भारतीय महिला है।
इंडिया ने अभी हाल ही में पहला वेटलैंड कंजर्वेशन मैनेजमेंट सेंटर यानी कि पहला आर्द्र भूमि प्रबंधन संरक्षण प्रबंधन केंद्र जो है ये चेन्नई में ओपन किया है। इसके अलावा बहुत कुछ और यहाँ पर वर्तमान, यहाँ पर जो इसका स्टेटहुड डे जो है वो फाउंडेड वैसे तो 1 नवंबर 1956 को हुआ था, बट ये अपना 18 जुलाई को मनाएंगे, तो इसको थोड़ा याद रखिएगा। टोटल 38 डिस्ट्रिक्ट है। मयिलादुथुरई, मयिलादुथुरई तमिलनाडु का नया डिस्ट्रिक्ट है जो अभी हाल ही में बना गया। स्टेट एनिमल जो है Nilgiri tahr, Bharatanatyam state dance, emerald dove state bird, gloriosa lily state flower, kabaddi state sport है। कबड्डी किस राज्य का स्टेट स्पोर्ट है? के, तमिलनाडु का। State tree palm tree, capital Chennai, M K Stalin chief minister, R N Ravi जो है वर्तमान समय में यहाँ पर गवर्नर है, नागालैंड से यहाँ पर लाए गए हैं। पहले सीएम थे पीएस कुमार स्वामी राजा, पहले गवर्नर थे कृष्ण कुमार सिंह जी, और लोकसभा में उनतालीस सीटें हैं, राज्यसभा में 18 सीटें हैं। गुंडी नेशनल पार्क आपको यहीं पर देखने को मिलेगा। हाल ही में पीएम मोदी ने कहां पर मेट्रो रेल के पूर्ण खंड का उद्घाटन किया है? तो भैया कल आए, दो किलोमीटर दूर पर मेट्रो रेल का उद्घाटन करके गए हैं। पूरे टाइम ट्रैफिक जाम रहा, पूरे टाइम कहीं आप आ जा नहीं सकते थे। तो फिलहाल ऐसा हुआ कानपुर में। कानपुर में मेट्रो रेल जो है वो 9 किलोमीटर का एक रन जो है उन्होंने पनकी से लेके आपका मोती झील तक ओपन कर दिया है। और आज मैं जाऊंगा मेट्रो देखने, कानपुर की मेट्रो में बैठने, तो देखूंगा अगर बन सकेगा तो वहां से वीडियो बनाऊंगा। पीएम मोदी ने 28 दिसंबर 2021 को कानपुर मेट्रो रेल के एक पूर्ण खंड का उद्घाटन किया है। 3-4 पार्ट में ये बनने वाली है। इसके अलावा इसकी लंबाई जो है वो 9 किलोमीटर है। और इसके अलावा इन्होंने बीना पनकी मल्टी प्रोडक्ट पाइपलाइन का भी उद्घाटन यहां पर किया। Bina Panki multi product multi multi product pipeline का जो बीना रिफाइनरी से कानपुर में पनकी तक फैली हुई है, ये एक 356 किलोमीटर लंबी परियोजना है। इसकी क्षमता लगभग तीन, तीन दशमलव पैंतालीस मिलियन मीट्रिक टन प्रतिवर्ष है। इसे 1500 करोड़ रुपए से अधिक लागत से बनाया गया है। इसके अलावा आईआईटी कानपुर में भी रहे, चौवनवें दीक्षांत समारोह में भी रहे। ठीक है, तो फिलहाल उम्मीद करता हूं कि आपको Current Affairs आज के पसंद आए होंगे। वन लाइनर एक दो दिन से नहीं आ पा रहे हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो साथी है मेरा, मतलब जो काम करता है मेरे साथ Current Affairs पे, वो बीमार चल रहा है और उसको काफ़ी घातक बीमारी हुई है, उसको ट्यूबरकुलोसिस हुआ है। तो अब मैंने कहा तुम अभी दो तीन दिन आराम करो, मैं काम चला लूँगा। ठीक है, हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ये अभी वहाँ हिमाचल प्रदेश में ग्यारह हजार करोड़ की परियोजना का उद्घाटन करके आए हैं और आज यहाँ पर भी कर गए। ठीक है, तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye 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 bye, take care, ध्यान रखिएगा अपना।